नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है the study kafe concept से कट ऑफ में। गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सभी लोग? फटाफट से ऑनलाइन आ जाइए और सभी लोगों को साथ में जोड़ लीजिए। सभी लोगों को ये वीडियो मैसेज वीडियो सभी लोगों से शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप पर, Facebook के द्वारा सभी जगह वीडियो शेयर कीजिए और सभी को बुला लीजिए। अपन general science के क्वेश्चंस करने वाले हैं, तो मेक श्योर सभी को ये वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, we can declare that a person is clinically dead when there is. हम घोषणा कर सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति चिकित्सकीय रूप से मृत हो। A option no heart beat, B option no life in brain, C option no movement in pupil to the light, D option no pulse in person. A option कोई दिल की धड़कन नहीं हो, बी ऑप्शन मस्तिष्क में कोई जीवन नहीं है, सी ऑप्शन प्रकाश में पुतली में कोई हलचल नहीं है, डी ऑप्शन व्यक्ति में कोई नाड़ी नहीं है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। A option is right answer, no heart beat, no heart beat, कोई दिल की धड़कन नहीं हो। A person is clinically dead in medical terms for cessation of blood circulation and breathing. It occurs when the heart stops beating in regular rhythm, a condition called cardiac arrest. बिल्कुल, जब हृदय गति करना बंद कर देता है, हृदय धड़कना बंद कर देता है, तब हम सांस नहीं ले पाते हैं और ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, हमें चिकित्सकीय रूप से मृत घोषित किया जाता है। तो option number A is right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, man and biosphere programme MAB was formally launched by UNESCO in the year. Man and biosphere programme MAB को औपचारिक रूप से यूनेस्को द्वारा वर्ष में लॉन्च किया गया था। Option number A 1970, option number B 1971, option number C 1972, option number D 1974। जल्दी से आंसर बताओ भाई, MAB programme, MAB programme कब लॉन्च किया गया था? जल्दी से आंसर दीजिएगा, MAB programme कब लॉन्च किया गया था? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, option B is right answer, 1971। देखिए, जो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम था वो लॉन्च किया गया था 1971 में। It was an intergovernmental scientific programme that aims to establish a scientific basis For the improvement of relationship between man and environment. मतलब जितने भी अपने वैज्ञानिक आधार पर इसमें मानव और पर्यावरण के बीच में आधारभूत स्थापित करने के लिए और जो इनमें क्या है रिलेशन है, संबंध है, इसको सही करने के लिए ये man and biosphere programme M A B के नाम से 1971 में लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। At what temperature will water be the heaviest? पानी किस तापमान पर सबसे भारी होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Option number A 0 degree centigrade, option number B 4 degree centigrade, option number C 37 degree centigrade, option number D 100 degree centigrade. जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखो भाई, इतने लोग देख रहे हो, ये भी तो करो कि कमेंट सेक्शन में हम आंसर्स लिखें ताकि हमें पता चले कि हमारा आंसर सही है कि नहीं है। बिल्कुल सही, B option is right answer, 4 degree centigrade. तो at 4 degree centigrade water has the highest density. 4 degree centigrade पर पानी का सबसे ज्यादा घनत्व होता है, इसके कारण सबसे ज्यादा भार भी 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, how many chambers does a cow stomach has? एक गाय के पेट में कितने कक्ष होते हैं? ऑप्शन नंबर ए 1, ऑप्शन नंबर बी 2, option number C 3, option number D 4। कितने कक्ष होते हैं जल्दी बताइएगा। D option is right answer. Cattles have, बिल्कुल सही, D option is right answer. 4 chamber होते हैं, 4 चैम्बर होते हैं, 4 कक्ष होते हैं, बिल्कुल सही। Cattles have ruminant stomach, stomach with 4 chambers, they are called rumen, reticulum, the omasum and abomasum. ठीक है, इनके 4 नाम दिए गए हैं और 4 चैम्बर्स होते हैं। तो जितने भी चरने वाले जानवर हैं इन सभी के पेट में 4 कक्ष होते हैं जिनके नाम है रूमन, रेटिक्यूलम, ओमासम, एबोमासम। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The percentage of silver present in the alloy of German silver is. German silver के मिश्र धातु में मौजूद चांदी का प्रतिशत है ए 25, बी 10, सी 5, डी 0। जल्दी से बता दो, बड़ा ही ट्रिकी क्वेश्चन है आपके सामने। जर्मन सिल्वर में, जर्मन सिल्वर के मिश्र धातु में चांदी का प्रतिशत बताइए। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जिनको भी पता है बहुत अच्छा, जिनको नहीं पता उनको नई बात पता पड़ने वाली है, तो जल्दी से बता दो भाई। बिल्कुल सही, डी ऑप्शन 0।
Zero. ऐसा सोच रहे होंगे, अचंभित हो रहे होंगे, ऐसा क्यों भाई? जो German silver is an alloy of copper, zinc and nickel, sometime also contain lead and tin. It does not contain any silver, so the percentage of the silver is zero. मतलब इसमें चांदी होती नहीं है, ये मिश्र धातु है, कॉपर, जिंक, निकल और कभी-कभार इसमें लेड भी पाई जाती है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, which country is the world's largest emitter of carbon dioxide? Carbon dioxide का दुनिया का सबसे बड़ा उत्सर्जक कौन सा देश है? A USA, B China, C India, D Canada. Carbon dioxide का दुनिया का सबसे बड़ा उत्सर्जक कौन सा देश है? जल्दी से बताइएगा कौन सा देश है। जल्दी से आंसर लिखो भाई कमेंट सेक्शन में। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है उनको नई चीज पता पड़ने वाली है। तो B China is right answer, B China is right answer. China is the highest emitter of carbon dioxide in the world. It was recorded with nineteen ninety forty million metric tons of in carbon dioxide emission. Second is United State, third is India, fourth is Russia. सबसे पहले नंबर पे चाइना आता है 9040 million metric tons carbon dioxide का उत्पादन करके। दूसरे नंबर पे आता है यूनाइटेड स्टेट्स, तीसरे नंबर पे आता है अपना भारत, चौथे नंबर पर आता है रशिया। भाई कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन अपन को कम करना है, ध्यान रखो इस पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following plant has the largest flower? निम्नलिखित में से किस पौधे में सबसे बड़ा फूल होता है? Option number A Rafflesia, option number B सूरजमुखी, ऑप्शन नंबर डी गुलदाउदी, ऑप्शन नंबर डी जीनिया। बिल्कुल सही आंसर ऑलमोस्ट सभी को पता होगा, बिल्कुल सभी को पता होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सभी को इसका आंसर पता होगा। तो बिना किसी देरी के टिक करो भाई, ऑप्शन नंबर ए को लॉक कर दो। Rafflesia arnoldii is the world's largest flower. Option number A is right answer that was found in the rainforest of Indonesia. It can grow up to 3 feet, weight up to 15 pound. भाई ये 3 फीट तक लंबा हो सकता है और साथ ही साथ इसका वजन 15 पाउंड तक हो सकता है। तो रेफ्लेशिया अर्नोल्डी दुनिया का सबसे बड़ा फूल है और कहाँ पर मिलता है भाई? रेन फॉरेस्ट ऑफ इंडिया इंडोनेशिया में पाया जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्लोव इज अ लौंग क्या है? लौंग क्या है?
ए पीस ऑफ स्टेम, तने का टुकड़ा, बी फ्लावर बड, फूलों की कली, सी फ्रूट, फल, डी एंथर। जल्दी से बताओ। बिल्कुल सही, B option is right answer, फूलों की कली, flower bud is the right answer. ठीक है, तो cloves, cloves are the aromatic flower buds of a tree. जो आपकी लौंग होती है वो सुगंधित फूलों की कली ही होती है। तो option number B is correct answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन देखिए next, jet aircraft fly through the, jet aircraft किस माध्यम में उड़ान भरते हैं? A upper troposphere, B lower stratosphere, C upper stratosphere, D lower mesosphere. Option number A ऊपर ट्रोपोस्फेयर, बी निचला समताप मंडल, सी ऊपरी समताप मंडल, डी निचला मीजोस्फीयर। किसमें उड़ान भरते हैं? बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत अच्छी बात है। चलो क्या आंसर होगा इसका? बी ऑप्शन को लॉक कर दिया जाए। बिल्कुल बी ऑप्शन को लॉक कर दिया है। B option is right answer. निचला समताप मंडल, lower stratosphere is the right answer. Lower stratosphere में क्या उड़ते हैं आपके? विमान उड़ते हैं, जेट एयरक्राफ्ट उड़ते हैं। बिल्कुल B option is right answer. ऐसा क्यों होता है कि लोअर स्ट्रेटोस्फीयर में ही, निचले समताप मंडल में ही विमान, जेट एयरक्राफ्ट उड़ते हैं? क्योंकि यहाँ पर बादल कम पाए जाते हैं, साथ ही साथ क्या होता है, कम वेपर पाया जाता है, थोड़ी ड्राई एयर होती है, इसीलिए यहाँ पर, इसीलिए यहाँ पर विमान उड़ते हैं निचले स्ट्रेटोस्फीयर में, निचले समताप मंडल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which of the following bird that can fly backward? एकमात्र ऐसा कौन सा पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ सकता है? A peacock, B hummingbird, C parrot, D pigeon. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, hummingbird is right answer. Hummingbird, B option is right answer. ठीक है, हमिंग बर्ड इकलौता ऐसा पक्षी है जो पीछे उड़ सकता है। B hummingbird is right answer. Hummingbird इकलौता ऐसा पक्षी है जो पीछे की तरफ उड़ सकता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Which one of the following is not a basic industry? निम्नलिखित में से कौन सा एक बुनियादी उद्योग नहीं है? ए स्टील, बी फर्टिलाइजर उर्वरक, सी पेपर, डी सीमेंट। जल्दी से बताओ भाई, इनमें से कौन सा एक बुनियादी उद्योग नहीं है?
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। C option is right answer. Paper सही जवाब है, पेपर बिल्कुल सही जवाब है। बिल्कुल, क्योंकि बुनियादी उद्योग वह उद्योग होते हैं जो कि कच्चा माल प्रदान करते हैं। Basic industries are those which supply their raw materials to industries which manufacture other goods. Example of basic industries are iron, steel, cement, fertilizer, coal, crude oil, oil refining, electricity etcetera, जो कि कच्चा माल दूसरी इंडस्ट्रीज, दूसरी उद्योगों को प्रदान करते हैं, सप्लाई करते हैं, उन्हें कहा जाता है बुनियादी उद्योग कहा जाता है, जो कि कच्चा माल प्रदान करते हैं, कच्चे माल के रूप में कोई सेवा प्रदान करते हैं, उसे कहा जाता है बेसिक इंडस्ट्री। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है Agmark seal is issued for commodities like. Agmark की मुहर जैसे वस्तुओं के लिए जारी की जाती है। ए आटा, घी एंड हनी, आटा, घी और शहद। B biscuit, egg and notebooks, biscuit, egg और notebook. C milk, cotton and sweet, दूध, कपास और मिठाई। D cotton, vegetable and snack, cream, सब्जियां और स्नैक्स। किसके लिए एगमार्क सील जारी की जाती है? एगमार्क की मोहर किस वस्तुओं के लिए जारी की जाती है? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। A option is right answer. A option को लॉक कर दो। ए ऑप्शन सही जवाब है। आटा, घी और हनी के लिए एगमार्क की मोहर जारी की जाती है। अब एगमार्क की मोहर जारी क्यों की जाती है? देखो, एगमार्क की मोहर होती है शुद्धता की मोहर, और दूसरी चीज ये है कि ये उन चीजों के लिए जाहिर की जाती है, जारी की जाती है जो कि किससे संबंधित हो, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट से संबंधित हो, खेती के उत्पाद से संबंधित हो, उनके लिए क्या जारी किया जाता है? एगमार्क, एगमार्क का चिन्ह जारी किया जाता है। उनके लिए क्या किया जाता है? एगमार्क का चिन्ह जारी किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए के अंदर ही आपके क्या है, यहाँ पर खेती के, खेती के उत्पाद है, आटा, घी और शहद। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, in which of the following reptiles the heart is a four chamber structure. निम्नलिखित में से किस सरीसृप में हृदय चार चैम्बर वाली संरचना है? A lizard, B turtle, C crocodile, D snake. A छिपकली, बी कछुआ, सी मगरमच्छ, डी सांप। के सरीसृप में हृदय चार कक्षों वाला है? ये अपवाद बताया था मैंने, हृदय पढ़ाया था तो बहुत अच्छे से बार-बार गिना गिना के पढ़ाया था। रिवीजन क्लासेस भी हो चुकी है, सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए। जिन्होंने हृदय नहीं पढ़ रखा, आप जाके प्लेलिस्ट में वीडियोस चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं, डिस्क्रिप्टिव क्लासेस पढ़ सकते हैं। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा, फटाफट से बताओ क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, सी क्रोकोडाइल मगरमच्छ इज राइट आंसर, मगरमच्छ सही जवाब है। इनमें से सरीसृप में से एक ही अपवाद है जिसके अंदर चार, चार चैम्बर पाए जाते हैं, अन्यथा रेप्टाइल्स में सरीसृप में हमेशा तीन कक्ष वाला हृदय ही पाया जाएगा, थ्री चैम्बर्ड हार्ट ही पाया जाएगा। बाकी का सिर्फ क्रोकोडाइल एक अपवाद है जिसमें मैमल्स के जैसे, मैमल्स के जैसे स्तनधारियों के जैसे क्या होते हैं, चार कक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखो, dogs are used for detective work by the police because they. Police द्वारा कुत्तों को जासूसी के काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि वह A can hear ultrasonic waves of frequency up to 50,000 hertz, B can hear infrasonic waves, C option can hear ultrasonic waves of frequency up to one lakh twenty thousand hertz, D can hear sound waves of frequency in the range of 20 hertz to 20,000 hertz. जल्दी से बताइए कुत्तों को जासूसी के लिए क्यों चुना जाता है? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, क्योंकि वो ज्यादा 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 फ्रीक्वेंसी वाली, ज्यादा तरंगों वाली, ज्यादा अल्ट्रासोनिक तरंगों वाली आवृत्ति को सुन सकते हैं। बिल्कुल सही, पर ऑप्शन बताओ, ऑप्शन बताओ कितने हर्ट्ज की, कितने हर्ट्ज की, पचास की, एक लाख बीस हजार की या बीस हजार की? बिल्कुल सही, A option is right answer. They can hear ultrasonic waves of frequency up to 50,000. The frequency range of dog hearing is approximately 40 hertz to 60,000 hertz. वो साठ हजार हर्ट्ज तक की तरंगों की आवृत्ति को सुन सकते हैं, इसीलिए कुत्तों का इस्तेमाल डिटेक्टिव वर्क में, जासूसी के कार्य में किया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the working principle of jet engine is the conservation of working. Jet engine के कार्य सिद्धांत का संरक्षण है। A linear momentum, B angular momentum, C energy, D mass energy. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, option number A is right answer. रेखिक मोमेंटम सही जवाब है, लीनियर मोमेंटम सही जवाब है।
A jet engine works on the principle of conservation of linear momentum. In jet engine, a large volume of gases produced by the combustion of fuel. Fuel को कंबशन करके फ्यूल के द्वारा क्या किया जाता है, बहुत ज्यादा मात्रा में, बहुत ज्यादा वॉल्यूम में क्या किया जाता है, गैसों का उत्पाद किया जाता है। Which is allowed to escape through the jet in backward direction, जिसके द्वारा गैसों को पीछे छोड़ा जाता है और जेट आगे की वेलोसिटी आगे की तरफ बढ़ता है, जिसके कारण इसको क्या कहा जाता है, लीनियर मोमेंटम कहा जाता है, जिसमें गैस पीछे की तरफ छोड़ी जाती है और वो आगे की तरफ बढ़ता जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, rings of Saturn are made up of. Shani के छल्ले, शनि की जो रिंग्स होती है, शनि उपग्रह की जो रिंग्स है वो किसकी बनी हुई है? ए ऑप्शन आइस बर्फ, बी ऑप्शन डस्ट धूल, C option gas, D option rock. जल्दी से बता दो शनि के छल्ले किसके बने हैं? Rings of Saturn are made up of. जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए बर्फ सही जवाब है। The ring of Saturn particle are made almost entirely of water ice with a trace component of rocky material. मतलब पूरी की पूरी पानी और बर्फ से ही निर्मित है, जिसमें थोड़ी सी कंपोनेंट होने की चांसेस है कि वो क्या हो, उसमें रॉक हो, रॉकी मटेरियल हो, उसके थोड़े से ही चांसेस है, बाकी पूरा का पूरा बर्फ का बना हुआ है। Option number A is right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The raw material for making artificial silk is. कृत्रिम रेशम बनाने का कच्चा माल है। ए वूल ऊन, बी सेल्यूलोज, सी सिल्क रेशम, डी लिनन। बिल्कुल सही, B option is right answer, cellulose सही जवाब है। आर्टिफिशियल सिल्क और rayon is made from cellulose obtained from cotton और wood pulp. The cellulose is dissolved in substance called alkaline carbon disulphide to make a thick liquid. ये जो सेल्यूलोज लिया जाता है ये किससे लिया जाता है? ये ऑब्टेन फ्रॉम कॉटन और वुड पल्प, मतलब इस कॉटन से या फिर वुड की, मतलब किसी भी, किसी भी लकड़ी के पल्प से लिया जाता है और साथ ही साथ इस, इसको डिसॉल्व, इसको घुलाया जाता है एक क्षारीय पदार्थ में, एक क्षारीय सब्सटेंस में called alkaline carbon disulphide to make a thick liquid. ठीक है, तो option number B is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the plant which flowers outside and fruit development occur inside the soil is. जिस पौधे के फूल बाहर लगते हैं पर फल का विकास मिट्टी के अंदर होता है वह कहलाता है। ए मूंगफली, B cluster bean, C soybean, D chickpea, चिक मटर जिसे चना कहा जाता है, वह क्या है? जल्दी बताओ भाई।
जल्दी बताओ भाई, ऐसा कौन सा, ऐसा कौन सा प्लांट है, ऐसा कौन सा पौधा है जिसके फूल तो बाहर लगते हैं और फल मिट्टी के अंदर लगता है? फल का विकास मिट्टी के अंदर होता है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। Option number A groundnut is right answer. Option number A groundnut is right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The number of teeth which grow twice are, दांतों की संख्या जो जीवन में दो बार आती है। ए आठ, बी बारह, सी चौदह, डी बीस। दांतों की संख्या कितनी जीवन में दो बार आती है? जल्दी बताओ भाई। इसका आंसर सभी बच्चों को पता होना चाहिए। डाइजेस्टिव सिस्टम में अच्छे से एक एक चीज एक्सप्लेन करके बताइए। जल्दी से आंसर बताओ क्या होगा। बिल्कुल सही, D option is right answer. बीस दांत जीवन में दो बार आते हैं, क्योंकि पहले ये जन्म के समय, जन्म के बाद आते हैं, जिन्हें इन्हें दूधिया दांत कहा जाता है, फिर इन्हें परमानेंट दांत कहा जाता है, स्थायी दांत कहा जाता है। तो पहली बार मिल्क टीथ, फिर क्या आते हैं, परमानेंट टीथ आते हैं। तो बीस दांत जीवन में दो बार आते हैं। उसके अलावा, उसके अलावा बारह दांत जीवन में सिर्फ एक बार आते हैं। वो एक बार टूट जाएं वापस नहीं आएंगे। तो इसके लिए कहा जाता है twenty milk teeth of a child get replaced in adulthood by twenty permanent teeth, but the rest twelve can never be replaced if broken. These twelve teeth grow only once in man's life. ठीक है, जो बात मैंने अभी हिंदी में समझाई वही मैंने इंग्लिश में कही। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, which of the following disease is not a water borne disease. निम्नलिखित में कौन सी बीमारी जल जनित बीमारी नहीं है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ए क्लोरेला, हैजा, B typhoid, C asthma, D amoebic, D amoebic dysentery, D amoebic dysentery, amoebic पेचिश। इसका आंसर सभी लोग दे पाएंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी ऑप्शन है। क्या होगा आंसर, जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ क्या आंसर होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, C asthma is right answer. Waterborne disease are condition caused by pathogenic microorganism that are transmitted in water. Disease can be spread while bathing, washing और ड्रिंकिंग वाटर और by eating food. Eating food exposed to contaminated water.
Disease can be spread while bathing, washing or drinking water or by eating food exposed to contaminated water. Pathogenic microorganisms causing disease that characteristically are waterborne prominently include protozoa, bacteria और viruses. जो भी जल जनित बीमारियां हैं वो खाने से, नहाने से या फिर बर्तन धोने से, कंटामिनेटेड दूषित पानी के संपर्क में आने से होती हैं और ज़्यादातर ये बीमारियां बैक्टीरिया, वायरस, जीवाणु, विषाणु और प्रोटोजोआ से ही फैलती हैं। तो वाटरबॉर्न डिजीज, जलजनित बीमारियां ऐसे फैलती है। साथ ही साथ अस्थमा एक जलजनित बीमारी नहीं है, तो C option asthma is right answer. सभी का आंसर ये सही है। मेक श्योर आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए व्हाट्सएप के माध्यम से, मैसेंजर के माध्यम से। अगली बार फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।